सब जानते होंगे हम लोग उत्तर प्रदेश अधीन सेवा चैन आयोग के भुक्त भोगी हैं जो कि 2016 में एक विज्यापन निकला था परिच्छा हुई 2021 में दूसरा विज्यापन आए 18 में परिच्छा हुई 16 अपर 2022 को और 6 महिने और 1 साल के ऊपर हो गया है परिच्छा करवा हुए रिजल्ट अभी कहीं अतापता लापता है अब बात कहें हम यह जो देख रहे हैं कि हमारे सब लोग यहां इको गार्डन में धर्ना दे रहे हैं विगत 26 नमवंबर से हम लोग यहां अनुवरत आमर्ण अंसन पर बैठे हुए और यह हम लोगों का अनुवरत चलता र कर दिया था क्योंकि यह अभी तक इनकी सुझ नहीं लिए गई है 28 विग्यापन संख्या 2016 489 पत्यमात्र 489 उसके बात तीन पत्यमात्र 486 रह गए अब यह तो एक लिजेगा इसको निकले हुए 6 साल हो गए इसका अभी तक परिणाम लंबित है परिणाम लंबित है दूसर को बैकेंसियों को आयोगदर किनार कर रहा है नजर अंदाज कर रहा है सोतेला बेवहार कर रहा है बलकि उसके बाद की विध्यापन संख्या आपको बताते हैं 2019 समलित अवरादिनस सेवा 672 लगभग पूर सम्तिंग यह मालेजय अंतिम रिजल्ट की और पहुँच गया है दूसके उसके बाद आता है 2021 का जो विध्यापन है 2021 का है स्वास्त करकरता महिला का क्यों बानवे सो बारह पद है इस पर इनको पूर्ण कर लिए हो इनके इनको कॉंप्ली चेक हो गई ओमार चेक हो इसका रिजल्ट निकाल दिये सब कुछ कंप्लीट कर दिया हम भेद भाव सोतेला बेवहार क्यों के ह हम कहेंगे 20 बार कहेंगे दरसल क्यों कर रहे हो कि इस पर जो संख्या है तीन अंकों में दिखाई दे रहे हैं 9212 क्योंकि आपको क्या चाहिए जितनी संख्या भारी होगी जिस विध्यापन में आप दिखाएंगे कि हमने 10,000 लोगों को रोजगार दे दिया और हम लोग य अराम से हम अनुने विने के साथ आपसे हम करें कि आप जिस उत्रम में आपने वैकेंसी निकाली है आप उस करम में पूर्टो करिए हम कुछ नहीं कहेंगे लेकिन उसके बाद की वैकेंसियों को आप कर रहे हो हमारी वैकेंसी क्यों नहीं कर रहे हो समस्च्या यहां प्यार करने जो भी चीजें आप कर्मा वां निकालिए क्रमा भूसार निकाले निकाले हो तो उसको पूरा करिया में कोई दिक्षण नहीं है आप 10 साल नहीं निकली हम बाइट रहेंगे लेकिन हमारी बात की वैकेंसी नहीं नहीं निकलनी चाहिए पर गुस्ता है अब भी कुछ बोल तो जिसको जादा इंतजार करना पड़ रहा है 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 तो जरूरत उसकी जादा है तो आपने छह सालों से लटका रखा है उसको आपने आप पपर हमें आ तो बहां से भगा दिया जाता है पुलिस फोर्स मुला ली जाती है समय और वहां वहां से हमें यह दाके मार के भगा दिया जाता है और हमस्थ ने थे लिए अधर हम empieza the करवाएंगे फिर तो ती मेंनेम जो है मारा मेन रिज्ट अलटाएगा कब जोइनिंग होगी कब क्या होगा मर जाएं जी यह क्या करें यह बताइए चौबेस पच्छेस हम 28 29 साल का हो यह 25 साल का हो रहा है क्या मतलब है साला जिंदगी है कि नरक बना रख़ा है तो क्या धरवाले आपको बोलते होंगे तो बहुत पैसा लगा दिया अपराही करना नहीं अब अब बोलेंगे क्या जब यह हां तक हम लोग दो हजार सोला के पास आउट हुए पहली बात तो यह एकजाम च्छा साल बात करा है तो जब तक पढ़ रहे थे तब तक पैसे मिल पासे नहीं है और जब यह पता चल गया कहा इसमें हो जाएगा तो हमने पढ़ना बंद कर दिया वह भी दो महींने वेट किये जब लगा कि रिजल नहीं है तो उन्होंने पैसा देना बंद कर दिया हम लोगों कहां से आने का डेली रूम पे साट रूपय का किराया आए जो लोग एजुकेशन में होने जो इस सेक्टर में पढ़ाई करते हैं उनकी स्थती ने पता हो तो आगे अब कब तक ऐसे बच रहे जाता तब तक हम यहीं बैठे रहेंगे क्योंकि बिना रिजल्ट लिए तो हम यहां से हटने वाले नहीं है इतना आठ साल हम लोगे छे सा जो कि इस एक्जाम में पार्टिसिपेट की हैं और यहां पर हम लोग इसके बाद यहां से सिया मावास की तरफ पूच करेंगे इनकी काबलियत कितनी है इससे तो आप अंदाजाई लगा सकते हैं जहां पर एक खड़े है यह इस ट्रेक्टर आप देखेंगे इतना विशाल यह बनाया गया है एन गहीं सिविल इंजिनिंग की देन आज यहां पर लाखों लोग यहां पर घंड़ने देते हैं परड़े आकर कि 10,000 लोग रहते हैं तो क्या आपने अच्छा गाम करते हैं सिविल का ही शेत्र है जी यह देश का दुर्भाग ही कहूंगा मैं कि हम लोग यहां पर अन्सन के लिए आना पड़ा है अपनी मठी का बैठ यह जी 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 बहुत सारे लोग इस इस इसतिती में हैं कि बहुत सारे लोग अपने परिवार से पीड़ेद हैं इस चीज से घर से कोई सपोर्ट मिल नहीं रहा है दर-दर भटक रहे हैं क्या करें सर अमे इस बहुत बुरा हाल हो गया है इतनी पढ़ाई करने के बाद तो यहीं सब चीजें हैं 2016 की बिकैंसी 419 पर इसमें लिखा है इस पर परड़ाम अभी लंबत है और यह सब जो इन्हों ने इसमें इसमें वोट किया हुआ है कि अगर जो है वह में यह कल का फ्रोग्राम है क्लम सीम आवाज जाएंगे और जुइंदन सभा और भी हिरने का प्लान है यह प्रहilippy फेल है परेसासन करेंगा और नहीं जाने देंगे तो ही ह AdaptUS primera करता सुरू एम जाएंगे मर जायंगे चुल है कि अब तरकार को देखना चाहिए है इसमें शर्कार को देखना चाहिए इसमें यहां पर परेशान होंके बैठे हुए है कोई सुन रहा है महारी बार्क Gandaar बनाके रखा हुआ है विल्कुल जो है तो में खरें पिरेच के बिधिन दिलों से आये हैं, कहां रुखते हैं, क्या करते हैं, क्या खाएंगे, और पर शुपता हैं चीज कि असमिये कैंट दीडिए USS कहें अब कर देरफ कुए सब्द। मेरे घर पर पता नहीं है, मैं यहां पर में में जूटकर में बैटा इनके परिवार से तुम्हें जड़ा नहीं है लेकिन इनके आशु बता रहे हैं कि कहीं न कहीं इस प्रकार से बिचलित हो जाएगा तो इस देश का भविष्ट क्या होगा उपर दस दिन से टिका हुआ हूँ अब देखना यह है कि अब किसी का सामने नहीं आना चाहता हूँ इतने तानी मिलते हैं ज्यादा बात नहीं कर सकता है इसे बहुत है और अब देखना यह है कि अपके स्पिटार से जो जिम्मेदार हैं जो विदान सभा में या सदन में कौन ऐसा प्रितनिधी है जो आब आज उठाए मैं तो चाहूंगा कि कोई ऐसा जिम्मेदार प्रितनिधी इनका विदान सभा तक आवाज लेके जाए और कि भाबुख हो गया है काफी जो है जो है इनके बोलने में बहुत ज्यादा इनों ने बताया है पांच शे दिन हो चुके हैं मैं डेली सुबह निकलता हूं कहीं इसके ऑफिस के उसके ऑफिस अपना ग्यापन देता हूं ताकि हमारी कोई तो सुनिया दसमा दिन है आपर सरकार क्या देख रही है सरकार कि मैं सरकार पर उंगली उठाओं तो मैं मैं गलत हूं सरकार पर उंगली ना उठाओं तो बैठा रहा हूं मैं आप क्या स्थिती बना रखी है यूवा देश का भविश होता है तो आप लोग तो भविश होने हैं कहने के लिए तो यह है कि हम लोग सरकार की तरफ नहीं उगली उठाएंगे क्योंकि हम सरकार को गलत सावित करेंगे तो पता नहीं हमारे साथ सरकार क्या करेंगी लेकिन आप जो है मुद्धे पे तो नहीं बात कर रहे हैं आप रोजगार के मुद्धे पे आप यूपी ट्रॉपल स्ची को अपने कब देख रहे हैं अदीनस सेवा चाहिन आए उक तरफ रजर उठा कर देखी ए तीन तीन महीने हो जाते हैं कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है यह हालत है और बहुत इन्हों ने अपना पुरा भाव्कता जो इनकी दिखी है इसमें इसपेस्ट भावकता दिखी है अब सरकार की ऊ बोल देते हैं प्रैवेट जॉब कर लो प्रैवेट प्ड़े ऐं डिप्लोमा किस लिए किया रिफॉट करने के लिए रख एक बताईए डिये अपनाolina कि सलोगे रहें औरión ने की बैठे ऊटने अममारी बाष्ट सुनें और यहां और अपने किसी एदिकारी को बेजे बहुत टेक्निकल लोग हैं और कहीं न कहीं इनकी इस्थती को सभी बाकिव हैं जब यह लोग तैयारी करते हैं तो इजाम देना पड़ता है फिर इसके बाद कौंसलिंग कराने के बाद घूंते हैं प्रश पर 25 प्लस ही हैं, 30, 32, 35 तक लोग पहुच गया हैं, और अब कुछ ही समय उनके लिए और है, जवाब नहीं दे रहा है, तक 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 तयारी करेंगे, और नहीं तो फिर कुछ न कुछ अपनी रोजगा चलाने के लिए पना बुछ काम करेंगे, तक बाकि आप लोग थोग सा सरकार से भी गयापन के माध्यम से लन्हें हर जगे, जगे जगे जगे, सब जगे जगे जगें, अम लोग छे बजे उटके इनके साथ, लड़कियों के मैं पूरी दर दर फटकते हैं, आज एक दिन साथे, ग्यारा दिन से भटक रहे हैं, सर किसके पास नहीं है, हर जगे अ अब तक कोई सुनने नहीं आया है अम लोग का बाद इस तहीं ठंड लगती है सुमर में फिर भी छे बच निकल जाते हैं एकल दो-दो घंटे वेट करते हैं उनके आवास पे बाहर जाके बैठ बैठ के कोई तो सुन ले कोई तो सुन ले लेकिन अब तक कोई नहीं सुन रहा ह युवा साथियों से अपील है कि ऐसे लोगों का जो कबरेज हो रहा है इसको आप लोग फ्रसायोग प्रदान करें इसको इतना भेजें इतना आगे तक बढ़ाएं कि जो जिम्मेदार हैं उनके कानों तक आवाज जाए इनका दर्द को कहीं न कहीं सुन सकें और इनके दर् प्रदा नहीं है कि इस पह बहुत ज्यादा खीचा जाए लेकिन जो यह लोग डिविडम सहित इसको लेखे आये हैं तो आप लोग खुद इसको विचार कर लेंगे कि भाई 2016 का आप नहीं कर पा रहा हैं उसके बात की जो प्रकेंसिया रही है उननीस में जो पूर होने की इ जा रहा है तो आप लोग देख से रहे हैं तरक शेटी उपिदांस नापको लगनो जैहिन नमस्कार कल के लिए जो है कि जो कल आप बड़ा धरना कर रहे हैं च्छा तारी को च्छा दिसंबर को उसके लिए बच्चों से क्या कहेंगे आपके जो सांती हैं जो डिप्लोमा हो कैसे हैं जो नए बी बेटी हैं मुन उनके लिए भी हमांग कर रहे हैं कल हमारा सबसे बड़ा धरना है च्छे तारीक को और आप लोग बहुत ज्यादा संख्या में आए ताकि हम सरकार पर अपना एक प्रेसर मना सके सरकार से अपनी बात कह से कि आप लोगों को आना ही होग बरना आज हम यहां पर बैठे हुए हैं कल परसों आप बैठे होंगे और ऐसे ही बटकते रहेगा कोई आपकी बात सुनने वाला नहीं है इसलिए एक दिन को लिए आपको बुलाए जा रहा है तो आप आईएगा जरूर आईएगा हाद जोड के बिंती है और यह मेरी बिंत आईएग पर सवाल कर रहे हैं कि आईएग आखिर क्यों नहीं जो जेई भरती है 2016-2018 कि उसका नया रेजल्ट उसके बाद 2018 के बाद जेई भरती का एक भी नया नोटिफिकेशन नहीं आया है इन सारी चीज को लेकर के आखिर क्यों जेई के सुडेंट्स के साथ जेई जो और 6 तारिक में ज्यादा से ज्यादा संख्या में उपस्तित हो करके अपनी आवाज को तेज बनाएं अपनी आवाज को बुलंद करें और सरकार में बैठे हुए जो हमारे मंद्री लोग हैं जो सकता पक्स है और मीडिया के माध्यम से आयोग तक भी ये बात पहुँचे औ ये जो नए परड़ाम पुराने पर लंबित हैं इन परड़ाम पर रेजल्ट आया और उसके साथ साथ नया विग्यापन भी आये तो इसी बात के साथ मैं विराम करता हूँ धन्मार